फिर भी मैं आपको बताता हूँ, तुम जल चुके हो अब सुधर जाना बेहतर है, वो सामने हो तो अब गुजर जाना बेहतर है। और क्या पूछते हो किसी से कहाँ जाएं हम, तुम बेहतर जानते हो किधर जाना बेहतर है। Hello everyone, welcome to the channel conceptual study point. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारा एक टॉपिक Psychodynamic या साइको एनालिसिस आप बोल सकते हैं, साइकोथेरेपी से रिलेटेड आप टॉपिक बोल सकते हैं। ये इसे आप ठीक कर लीजिएगा, लेसन फाइव नहीं है ये, ठीक है। यहाँ पर अब हम टॉपिक कवर करें। ये टॉपिक क्यों हमने उठाया, क्योंकि M P C E zero two two में ही नहीं बल्कि M P C E zero three two three में भी आपको देखने को मिलेगा। एक चैप्टर या एक टॉपिक दोनों में आप कहेंगे कॉमन है। क्वेश्चन देखते हैं आपको M P C zero two two में मिलता है या जीरो टू थ्री में मिलता है, लेकिन आपको प्रिपरेशन एक ही बार करनी होगी। एक बार हम कंप्लीट टॉपिक डिस्कस कर लेंगे, इससे आपको इस थियरी के बारे में, इस अप्रोच के बारे में एक ग्रेट अंडरस्टैंडिंग हो सकती है अगर आप समझने की कोशिश करेंगे तो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले। Psychodynamic किसे कहते हैं, साइकोथेरेपी किसे कहते हैं, सिगमंड फ्रायड कौन थे, ये सभी हम जानेंगे धीरे धीरे, ठीक है, वन बाय वन। तो Psychodynamic को साइको एनालिटिक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पर कंफ्यूज मत हो जाइए कि Psychodynamic क्या है, साइको एनालिटिक क्या है। क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएगा, अब आपको धीरे धीरे पता चल जाएगा कैसा क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। Psychodynamic को साइको एनालिटिक भी कहा जाता है। एक ऐसी साइकोलॉजिकल अप्रोच है जो कहती है कि ह्यूमन का बिहेवियर ना, हम देखिए साइकोलॉजी में हम क्या करते हैं, एक बार फिर से हम M P C zero one के टॉपिक पर आ गए, स्टडी ऑफ ह्यूमन बिहेवियर, है ना। अब ये एक ऐसी अप्रोच है Psychodynamic जो कहती है कि ह्यूमन के बिहेवियर के पीछे जो रीज़न है वो क्या है, अनकॉन्शियस कॉन्फ्लिक्ट्स। कि अनकॉन्शियस कोई ना कोई थॉट्स होते हैं, मोटिवेशन होता है अनकॉन्शियस लेवल पर। अभी अनकॉन्शियस मीन्स अचेतन मन, ठीक है। उन वो जो ये दो चीज़ें हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स और मोटिवेशन, ये किसी भी इंडिविजुअल के थॉट पैटर्न को, उसकी फीलिंग्स को, उसके बिहेवियर को अफेक्ट करती है। अगर हम सिंपली कहना चाहें तो Psychodynamic, अ, जो अप्रोच के जब हम स्टडी कर रहे हैं इसको, तो हमें एक नाम देखने को मिलेगा, सिगमंड फ्रायड, ठीक है। ये साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने कहा कि ह्यूमन ब्रेन का जो, अ, सॉरी, ह्यूमन का जो एक इंडिविजुअल का जो बिहेवियर होता है ना, वो किसके थ्रू बनता है, अनकॉन्शियस कॉन्फ्लिक्ट्स के थ्रू। जो हमारे मन में अनकॉन्शियस लेवल पर जो मोटिवेशन होता है, या फिर जो हमने चाइल्डहुड में जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है हमारे एनवायरनमेंट के साथ, वो हमारी पर्सनैलिटी को अफेक्ट करता है या एक शेप प्रोवाइड करता है। अगर आप इस बात से एग्री हैं क्योंकि अभी तक शायद आपको समझ में ना आया हो कि साइकोडायनेमिक ये क्या अनकॉन्शियस या क्या अर्ली चाइल्डहुड एक्सपीरियंस चल रहा है। चलिए मैं एक बार ना सिंपल शब्दों में बताता हूँ। मान लीजिए एक साइकोलॉजिस्ट है सिगमंड फ्रॉयड, है नहीं लेकिन थे। इन्होंने क्या कहा कि देखिए जैसे कि मान लीजिए कोई डर रहा है बच्चा, मान लीजिए प्लस वन प्लस टू में सडनली बाहर से कोई हॉर्न बज जाता है, जैसे ही बजाया पों, ठीक है, ये पों वाला हॉर्न सबसे कॉमन है, ठीक है, जैसे ही बजता है पों तो बच्चा डर जाता है ऐसे, you know suddenly. आपने देखा यार ये डर क्यों रहा है, आपके मन में क्वेश्चन आया कि ह्यूमन, ये जो एक इंडिविजुअल पर्सन इसे ऐसे बिहेव क्यों किया, ठीक है, इस पर्टिकुलर सिचुएशन में इसने ऐसे बिहेव क्यों किया। तो सिगमंड फ्रॉयड के अकॉर्डिंग बचपन में उसके साथ कुछ ऐसा हुआ होगा, कोई ऐसी इवेंट हुई होगी जिसकी वजह से, जिसकी वजह से उसको जो अब उसकी जो पर्सनैलिटी चेंज हो गई है उस एक इवेंट की वजह से, अब वो इस तरह के हॉर्न से या इस तरह की जो कॉमन सी चीज़ों से डरता है, ठीक है, फियर एक्सप्रेस करता है, सिंपल। तो अब आपको समझ में आया सिगमंड फ्रॉयड ने क्या कहा कि अर्ली चाइल्डहुड एक्सपीरियंस या फिर कोई अनरिजोल्व्ड कॉन्फ्लिक्ट जो रिजोल्व ना हुआ हो, कुछ ऐसा कॉन्फ्लिक्ट, वो हमारी मेंटल हेल्थ पर, इमोशनल वेलबींग पर, हमारी पर्सनैलिटी पर को अफेक्ट करता है अकॉर्डिंग टू साइकोडायनेमिक अप्रोच। मैं उम्मीद करता हूँ कि अब आपको समझ आ गया होगा। अगर नहीं आया तो आप थोड़ी देर और वेट कीजिए, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। साइकोडायनेमिक कर लिया हमने, अभी अप्रोच होती है, ठीक है। साइकोथेरेपी क्या होता है? अब जब थेरेपी का नाम आ जाता है तो इसका मतलब हम क्या करें, यहाँ पर ट्रीटमेंट प्रोवाइड करने हैं उस बच्चे को जो फियर एक्सप्रेस कर रहा है। अभी हमने क्या समझा, एक बच्चा डर रहा है हॉर्न से, गाड़ी के हॉर्न से, बाइक के हॉर्न, जो आजकल बड़े बड़े हॉर्न लगवाते हैं, ठीक है, देखा अभी आपने सुना पीछे। तो साइकोथेरेपी is psychological treatment, सुन रहे हो पीछे मेरे हॉर्न, है ना। तो मान लीजिए आप डर जाते हैं, अभी इतना ज़्यादा आवाज़ तो नहीं है इसकी, लेकिन हाँ कुछ बच्चे, जैसा कि हमने एग्जाम्पल लिया। तो साइकोथेरेपी क्या है, एक ट्रीटमेंट है जो कि हेल्प करती है क्या एड्रेस करने में, mental health conditions, emotional distress है उसको, कोई बिहेवियरल प्रॉब्लम है, तो इन सभी को वो क्या करेगी, रिजॉल्व करने की कोशिश करती है। एक ऐसा ट्रीटमेंट जो हमारे मेंटल हेल्थ में जो भी इश्यूज़ हैं, हमारे इमोशन से रिलेटेड, हमारे बिहेवियर से रिलेटेड, उन इश्यूज़ को, उन कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने में जब हमारी जो ट्रीटमेंट हेल्प करता है उसको हम साइकोथेरेपी कहते हैं, या हम कह सकते हैं अनकॉन्शियस कॉन्फ्लिक्ट्स को जो रिजॉल्व करता है उसे साइकोथेरेपी कहेंगे। अब इनको जो साइकोथेरेपी जो कंडक्ट करते हैं वो प्रोफेशनल या तो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल होते हैं, या साइकोलॉजिस्ट होंगे, या साइकेट्रिस्ट होंगे, या लाइसेंस्ड काउंसलर होंगे, जो कि क्या करेंगे, इनको कंडक्ट करेंगे। अब आपको इतना समझ में आ गया, साइकोडायनेमिक कंप्लीट अप्रोच है जिसमें कई सारे टॉपिक हैं, जैसे कि अभी मैंने बताया unconscious level, early childhood experience, इस तरह के सारे टॉपिक हैं। और उसके अंडर जब इन तरह, इन बच्चे, जो कोई भी बच्चा इस तरह की जो प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है तो उसे ट्रीटमेंट देने के लिए जो ट्रीटमेंट होता है उसको साइकोथेरेपी कहते हैं, जो थेरेपी अप्लाई करते हैं। अब आपको समझ में आ गया होगा।
ठीक है, एक बार और मैं आपको साइकोडायनेमिक बताऊंगा लेकिन अभी नहीं। Sigmund Freud, Sigmund Freud father of psychoanalysis consider किए जाते, इन्होंने ही ये जो कॉन्सेप्ट है जो निकाला था साइको एनालिसिस का, तो इन्हें फादर ऑफ साइको एनालिसिस कहा जाता है। That's it. अब इनकी थियोरी बेस है, आप समझेंगे जब भी आप साइकोलॉजी को स्टडी करेंगे आपको सिगमंड फ्रॉयड देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, अब क्यों मिलेगा वो भी समझते हैं। सिगमंड फ्रॉयड ने ऐसा क्या कर दिया जो कि हमें इसकी जो साइको एनालिसिस थियोरी को पढ़ना पड़ रहा है भाई। अब सिगमंड फ्रॉयड ने क्या कहा कि ह्यूमन का बिहेवियर ना, वो ओवर्ट बिहेवियर हो चाहे कोवर्ट बिहेवियर हो, वो किसी ना किसी प्रायोर मेंटल इवेंट से डिटरमाइन किया जाता है कि आपके मेंटल एक्टिविटीज़ चल रही हैं वो आपके बिहेवियर को डिटरमाइन करेंगे कि आपकी जो मेंटल एक्टिविटीज़ या आपके जो ब्रेन में थॉट चल रहे हैं वो आप वो डिटरमाइन करते हैं कि आप बिहेव कैसे करने वाले हैं। समझे? कुछ समझे या नहीं समझे, लेकिन समझ जाओगे धीरे धीरे। ठीक है, तो अब पता लगता है कि outside world, private psyche life of the individual combine to determine all aspect of behaviour. कि अब देखिए सिर्फ मेंटल हेल्थ बिहेवियर ही नहीं बल्कि अपना जो एनवायरमेंटल होता है, एनवायरमेंट होता है, जो हमारी सिचुएशन होती है, कंडीशन आप बोल सकते हैं, वो प्लस आपकी psychic energy. According to Sigmund Freud हम सभी के अंदर है जो क्या होती है, लिबिडो होती है। ठीक है, लिबिडो मीन्स लिबिडल एनर्जी, या हम इसको बोल सकते हैं sexual energy according to Sigmund Freud. अब आप इसमें ना कुछ टॉपिक सेंसिटिव भी होने वाले हैं, अगर आप ईयरबड्स का यूज़ कर सकते हैं तो करिए, अदरवाइज़ शायद थोड़ी प्रॉब्लम हो सकता है आपको हो। सो, ये एजुकेशन के पर्पज़ से ऐसा कोई नहीं है कि आपको एंटरटेन किया जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, ये आपको एजुकेशन के पर्पज़ से जो सिगमंड फ्रॉयड ने बताया वो ही मैं एज it is आपको बताऊंगा। ठीक है, कुछ एग्जांपल्स रियल लाइफ के साथ है जो कोरिलेट करके, तो अगर आप ईयरबड्स यूज़ कर सकते हैं तो प्लीज़ करिए। ठीक है, सो, अब बात कर रहे थे हम की concept of the psychoanalysis. Psychoanalysis में कौन कौन से कॉन्सेप्ट्स है, सिगमंड फ्रॉयड ने कौन से मेजर कॉन्सेप्ट दिए जिसकी वजह से उनका थियरी है जो मतलब बेस बन गई है। देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी मज़ेदार भी, आपको समझ में आएगा और आप शायद डेली लाइफ से कोरिलेट कर पाए उन चीज़ों को। सबसे पहले है अनकॉन्शियस माइंड। अब आपने यूट्यूब पर या जो धर्मगुरु होते हैं इस तरह के, उन्होंने आपने उनके मुंह से ये सुनी होगी, कॉन्शियस मन आपका जो होता है एक अनकॉन्शियस माइंड होता है, तो एक सबकॉन्शियस होता है, इस तरह की बातें सुनी है? नहीं सुनी, लेकिन आपको ज़रूर सुनी होगी। अगर नहीं सुनी तो आप इसको सर्च कीजिए, आपको पता लगेगा। तो अनकॉन्शियस कॉन्सेप्ट, अनकॉन्शियस माइंड वाला कॉन्सेप्ट है जो सिगमंड फ्रॉयड ने दिया। उन्होंने कहा कि हम, हम जो पर्सन है ना, एक इंडिविजुअल, उसकी जो ब्रेन की तीन फेजेज है, कौन कौन सी है मैं इन शॉर्ट आपको बताता हूँ। कॉन्शियस, जो कि आप सभी जानते हैं, चेतन मन, जैसे कि अब हम बात कर रहे हैं। सबकॉन्शियस और एक अनकॉन्शियस, ठीक है। ये तीन स्टेज दे दी, डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। सो अनकॉन्शियस जो है ना, ये जो अनकॉन्शियस वाला, ये एक स्टोर रूम की तरह है। स्टोर रूम मीन्स जैसे कि आप अपने घर में होता है सभी के, कितना भी बचा हुआ या ख़राब सामान, सही सामान, एक्स्ट्रा सामान सभी वहाँ पर हम डालते रहते डालते रहते जब तक वो भर ना जाए, ठीक है, ऐसा होता है। तो ये भी ऐसा ही है, vast store house of thoughts. हमारे विचार जो हैं, थॉट्स हैं, वो सभी यहाँ पर स्टोर होते हैं हमारे अनकॉन्शियस माइंड में, और ये बाहर निकलते हैं कई बार, जैसे कि हम सपने आते हैं हमें सभी को, काफ़ी मज़ेदार हैं, ठीक है। सो अनकॉन्शियस का कॉन्सेप्ट है जो इन्होंने दिया। अब बात आ गई समझ में। दूसरा कॉन्सेप्ट है हमारा id ego super ego. Id ego पहले रखेंगे, इसको थर्ड नंबर पे रखेंगे डिफेंस मैकेनिज्म को। तो सेकंड कॉन्सेप्ट है इड ईगो सुपर ईगो, कि जो इंडिविजुअल की पर्सनैलिटी है ना, वो इन तीन फैक्टर्स से एक्सप्लेन की जा सकती है, या आप तीन ये बोल सकते हैं, ये जो कंपोनेंट्स हैं हमारी पर्सनैलिटी को जो बनाते हैं। इड भाई बचपन में होगी, ईगो थोड़े से हम बड़े हो जाते हैं, सुपर ईगो थोड़े और बड़े हो जाते हैं। अब ये कंप्लीट डिस्कस करेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ अभी तो मैं फैमिलियर कर रहा हूँ आपको। इड ऐसा होता है कि बस मम्मी मुझे तो अभी जो कुछ चाहिए, जैसे बच्चे करते हैं मम्मी मम्मी मुझे चाहिए, तो वो इड होगी। लेकिन जब आप सोचने लग जाते हैं अच्छा भी मम्मी के पास है नहीं तो थोड़ी देर के बाद ले लेंगे। सुपर ईगो, क्या जो मैं मांग रहा हूँ वो सही है नहीं है, समझ रहे, ऐसा ये कॉन्सेप्ट दिया। अब मान लीजिए आप की जो ईगो है, ईगो बस वो वाली ईगो नहीं है जो आप आजकल देखते हैं कि इस लड़के में या इस लड़की में ज़्यादा ईगो है, ऐसा नहीं है, ये दूसरी ईगो है, ठीक है, मतलब ये पहली ईगो है, वो दूसरी ईगो है। ओके, सो अब मान लीजिए आपने कहा कि मम्मी मम्मी मुझे ये चाहिए, मुझे नहीं पता, आपकी मम्मी ने बोला तुझे चाटा लगेगा, अब अगली बार ऐसा आपने बिहेव किया तो, तो आप नर्वस हो गए, तो आप चलो ठीक है कोई बात नहीं, उस एनजाइटी, जब उस टाइम आपको कुछ एनजाइटी होगी। या इसका एक और एग्जांपल दूं तो ये एग्जांपल सही लगता है मुझे कि मान लीजिए आप बाइक चला रहे हैं या स्कूटी चला रहे हैं, आप गिर जाते हैं बाज़ार में या स्लिप हो जाता है टायर, तो आप कहेंगे कि अच्छा गीला था यहाँ पे, मतलब अपनी हम मिस्टेक नहीं देखते कि हमने सामने जो रियर ब्रेक लगाए हैं, ठीक है, सो हम ऐसा नहीं देखते, या नहीं रियर ब्रेक नहीं लगेंगे, स्कूटी में ज़्यादातर फ्रंट वाली ब्रेक लगती हैं, तब हम जो हमारा टायर स्लिप होता है। तो आप ऐसा कह सकते हैं कि हाँ मैंने हमारी जो फ्रंट वाली ब्रेक लगा दी इसलिए मेरा टायर स्लिप हो गया, गीला तो था ही। नॉर्मल बिहेव नहीं करते, हम कहेंगे शायद अरे यार मेरे कपड़े ख़राब कर दिए, ऐसा कर दिया वैसा, लोग देख रहे हैं ऐसे, समझ रहे हैं, तो वो एनजाइटी होगी उस टाइम। अब जो उस एनजाइटी से बचने के लिए हम जैसे बोल रहे हैं सड़क किसी ने गीली कर दी, दिखता नहीं, सामने वाले को नहीं दिखाई दे रहा, तो इस तरह की जो चीज़ें जब हम अपनी एनजाइटी से बचने के लिए करते हैं उनको बोला जाता है डिफेंस मैकेनिज्म। खुद को डिफेंड करना उस एनजाइटी से बचाने के लिए, तो हम उसको कहते हैं डिफेंस मैकेनिज्म का यूज़ करना, ठीक है। अब एक और कॉन्सेप्ट दिया सिगमंड फ्रॉयड ने, साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट।
अगर आपने प्री नटाल डेवलपमेंट वाली M P C zero zero two में अगर आपने वीडियो देखी होगी तो शायद आपको पता होगा कि हमारे लाइफ में ना एक डेवलपमेंटल फेज होता है, physical development, psychological development, cognitive development. तो सिगमंड फ्रायड ने कहा, क्या कहा, साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट। हमारी बॉडी के अंदर जो लिबिडल एनर्जी होती है, साइकोसेक्सुअल एनर्जी होती है, उनकी एक स्टेज होती है, जैसे ओरल, फैलिक, लेटेंसी, जेनिटियल, इस तरह की स्टेज होती है। हर पर्सन उन स्टेजेस से गुजरता है। अगर वहाँ पर अनसक्सेसफुल किसी भी एक स्टेज में देखने को मिलेगा तो उसे कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट ज़रूर होगा बच्चे को। तो इनको भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी ये थोड़ी वीडियो हो सकता है लंबी हो, क्योंकि भाई ये सभी टॉपिक्स हम एक ही वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। कि कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया, तो अब आपको ये भी समझ में आ गया कि साइकोडायनेमिक क्या है, जहां पर unconscious defence mechanism, id, ego, super ego, psychosexual development के सभी कॉन्सेप्ट आते हैं। समझ गए? ओके, अब बात करते हैं हम पहले पर, जो हमारा पहला की कॉन्सेप्ट था, conscious mind, subconscious mind, unconscious mind. इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल है, जब आप अपनी बुक कभी पढ़ेंगे तो शायद आपको पता चलेगा, टिप ऑफ द आइसबर्ग, शायद आपने सुना भी हो ऐसा। मैं ऐसा बना देता हूँ, ठीक है। मान लीजिए अब ये पानी है ऊपर, ठीक है, ऐसा समुद्र है, आप ये समझ लीजिए, और ये बर्फ़ का पहाड़ बना हुआ है। यहाँ पर जो ये है ना, ये क्या है, कॉन्शियस माइंड हमारा, ठीक है। जो यहाँ पर है ये क्या है हमारा, सबकॉन्शियस माइंड, और जो सबसे नीचे है ये क्या है, अनकॉन्शियस माइंड। अब आप यहाँ से थोड़ा समझने की कोशिश कर पा रहे हैं कि जो ऊपर है, जो हमें दिखाई दे रहा है, जैसे अब हम बात कर रहे हैं, आप सुनाई कर रहे हैं, वीडियो को देख रहे हैं, तो ये कॉन्शियस माइंड है हमारा, ठीक है। या मैं आपसे कह दूं कि आपने M P C zero I think one में, नहीं नहीं थ्री में मैंने एक नंबर बताया था आपको, शायद आपको नंबर याद है, nine zero five three seven five seven eight six three, I think ये वाला नंबर था। मुझे भी इतना याद है, मुझे nine zero five three seven five seven eight तक याद है, आगे का मुझे भी याद नहीं है, दो डिजिट और थी। तो मैंने वो नंबर बताया, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड क्या कहता है, थोड़ा सा जो चीज़ें स्प्रेस्ड कर दी गई हैं, थोड़ी दबा दी गई हैं हमारे स्टोर हाउस में, ठीक है। हमने क्या किया, कुछ चीज़ें दबा दी हैं, हम उनको यूज़ नहीं करते, वो हो जाए सबकॉन्शियस माइंड, हम उनको रिट्रीव कर सकते हैं, जैसे ही हम थोड़ा सा ध्यान करेंगे उन चीज़ों पर वो रिट्रीव हो जाएंगे। अनकॉन्शियस माइंड होते हैं जिनके बारे में आपको ज़रा सी नॉलेज नहीं है, जैसे कि आपको ड्रीम आ रहे हैं, अच्छा मैं हवा में उड़ रहा हूँ, या मैं शेर के पीछे भाग रहा हूँ, या मैं गाड़ी उड़ा रहा हूँ, मतलब चलाना तो ठीक है लेकिन मैं गाड़ी उड़ा रहा हूँ, समझ रहे हैं। अनकॉन्शियस माइंड जो आपके कंट्रोल में नहीं है या जिसको, जिससे आप अवेयर ही नहीं है। ये तो हो गया बेसिक ओवरव्यू मैंने समझाने के लिए कहा। अब बात करते हैं पॉइंट्स पर, हो सकता है आपको differentiate between all these three, ठीक है, इन तीनों में से जो पूछ लिया जाए, और हो सकता है आपको सेपरेटली क्वेश्चन देखने को मिल जाए, तो चलिए करते हैं।
अवेयरनेस की बात करते हैं तो यहाँ पर अवेयर, फुल्ली अवेयर होते हैं हम, अब बात करने लग रहे हैं हम, है ना। तो यहाँ पर सबकॉन्शियस में क्या कहते हैं, हम डायरेक्टली एक्सेसिबल नहीं कर पाते अवेयरनेस को या इन्फॉर्मेशन को, आप समझ सकते हैं यहाँ पर, लेकिन हम थोड़ा सा फोकस करें तो हम उनको कॉन्शियस में लेके आ सकते हैं। जैसे कि होता है ना, इस टिप ऑफ आइसबर्ग से थोड़ा सा आप नीचे थोड़ा सा झाँक कर देखेंगे तो आसानी से आपको चीज़ें देखने को या समझने को मिल जाएगी। समझाने के लिए example, not accessible conscious awareness, unconscious mind को आप कॉन्शियस करना काफ़ी मुश्किल है, ठीक है, एक्सेसिबल नहीं है एक आम आदमी के, ठीक है। नेचर की बात करते हैं, क्या नेचर है? यहाँ पर लिमिटेड स्कोप है, हम सिर्फ प्रेजेंट पर फोकस कर सकते हैं, जो अभी हो रहा है, जो अभी हम बात कर रहे हैं उस पर, ठीक है। यहाँ, यहाँ पर क्या है, vast and dynamic, encompassing memories, जो हमने अभी क्या बताया, मैंने वो नंबर पूछा आपसे, इमोशंस, हैबिट्स, तो ये सभी क्या होती है, सबकॉन्शियस माइंड में होता है। आप लोगों को ना मैं एक शायरी सुनाता हूँ, चलिए ठीक है, इससे आप थोड़ा सा शायद रिलेट कर पाएँ, ठीक है। तो कहिए आप भी अर्ज़ किया है, है ना, तो चलिए मैं बताता हूँ अर्ज़ किया है। तुम जल चुके हो अब सुधर जाना बेहतर है। समझ में शा-, शायद आपको थोड़ा समझने में थोड़ा ना मुश्किल हो सकती है, चलिए फिर भी मैं आपको बताता हूँ। तुम जल चुके हो अब सुधर जाना बेहतर है, वो सामने हो तो अब गुजर जाना बेहतर है। और क्या पूछते हो किसी से कहाँ जाएं हम, तुम बेहतर जानते हो किधर जाना बेहतर है। शायद आपको ये समझ में आए और शायद ना आए, मैं फिर भी आपको एक बार दिखा देता हूँ उसको, अ, ताकि आप समझ जाएं, ठीक है, आप देख लेना इसको। तो यहाँ पर मैंने क्या कहा, ये आपको समझने की कोशिश करनी है कि तुम जानते हो बेहतर, क्या पूछते हो किसी से तुम्हें जाना कहाँ है, तुम जानते हो बेहतर किधर जाना बेहतर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सबकॉन्शियस माइंड पर कई बार आपने ऐसा गौर भी किया होगा, कभी आपने कभी अपने बिहेवियर को, अ, you know observe किया हो। मान लीजिए आपने देखा है कि मुझे यहाँ से टर्न लूँ या मैं सीधा चला जाऊँ, घर जाना है कोई भी एक रास्ता, आपने सोचा मैं यहाँ से चलूँगा, लेकिन सडनली एट द टाइम आप क्या करेंगे, सीधा निकल जाएंगे, आपको नहीं पता क्यों, समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, क्योंकि वो सबकॉन्शियस लेवल पर डिसीजन हो रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है। शायद आप इस चीज़ को समझ, समझ सकते हैं कि आप किसी को कुछ कहना चाहते हैं, लेकिन एट द टाइम आप अपने choosing of word choose, uh, different हो जाते हैं आपके, ठीक है। या फिर आप रास्ता बदल लेते हैं, या फिर आपके थॉट पैटर्न अचानक से चेंज हो जाते हैं। अब भाई तू तो कह रहा था मैं ये कहूँगा, नहीं ऐसा नहीं, मुझे थोड़ा ना पता नहीं क्या हो गया, मुझे पता ही नहीं चला मैं, मैं कब ऐसे, मैं, मैंने ऐसे कर दिया। आप इस तरह की बातें करते हैं, समझ रहे हैं। तो सबकॉन्शियस लेवल, इसीलिए मैंने कहा कि क्यों पूछता है किसी से कहाँ जाना है, तू खुद जानता है किधर जाना बेहतर है। तो ये हम यही कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारे इमोशंस, हैबिट है ना, ये सभी सबकॉन्शियस माइंड में होती है। ये होती है जो हमारे कॉन्फ्लिक्ट्स, रिप्रेस्ड डिज़ायर्स, जिन डिज़ायर्स को दबा दिया जाता है वो डिज़ायर अनकॉन्शियस माइंड में जाकर स्टोर हो जाती है। मोटिवेशन हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं हमारे बिहेवियर को कैसे इन्फ्लुएंस करती है ये चीज़ें।
Direct immediate influence on action and decision, ये तो डायरेक्ट हमें पता चल जाता है कॉन्शियसली, क्योंकि हम कॉन्शियस होते हैं, अवेयर होते हैं हमारी सिचुएशन से, थॉट से, ठीक है। Indirect and subtle influences on actions, decision, often through habit and automatic responses. Indirect and powerful influence on behaviour, shaping thought, emotions and motivation indirectly, ठीक है। ये डायरेक्ट करती है, बाकी दोनों इनडायरेक्ट करती है। एग्जाम्पल मैंने बताया जैसे कि सेंसरी एक्सपीरियंसेस, अगर आपको अभी कुछ साइड में आपके कुछ ना कोई मान लीजिए कुछ सामान जल रहा है तो आप कहेंगे स्मेल आ रही है, it means you are conscious about your environment simply, ठीक है। मेमोरी, हैबिट, ऑटोमेटिक रिस्पॉन्सेज, ये सभी क्या होता है, मान लीजिए सडनली आपके पास कोई बॉल फेंक दे, ठीक है, आपके ऊपर कोई बॉल फेंक रहा है तो आपने क्या किया, सडनली कैच किया, तो आपके जो सबकॉन्शियस माइंड को पता चल जाता है कि साइड से कोई चीज़ आ रही है, शायद मुझे वो चोट पहुंचा दे, तो आपका हाथ है जो तुरंत उसको रोक लेता है। अनकॉन्शियस में repressed desire, conflicts and motivations होते हैं। Okay, so hope you understand what is the difference between conscious, subconscious और अनकॉन्शियस माइंड। अगर आपको ज़रा भी समझ आया तो आप प्लीज़ हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक था हमारा डिफेंस मैकेनिज्म का। डिफेंस मैकेनिज्म क्या था, इससे पहले हम इड, ईगो, सुपर ईगो करते हैं इन चीज़ों को समझने के लिए, ताकि आपको हेल्प हो जाए। तो स्ट्रक्चर ऑफ पर्सनैलिटी, फ्रॉइड ने कहा कि ह्यूमन साइकी को ना तीन मेन कंपोनेंट है, जो कि मैंने बताया, इड, ईगो, सुपर ईगो, जो कि हमारी पर्सनैलिटी को फॉर्म करने में काफ़ी हद तक हेल्प करते हैं। एक छोटा सा ओवरव्यू एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। एक बच्चा है, छोटा सा बच्चा है, आपने बचपन में देखा होगा क्या होता है कि मम्मी मुझे ना, आजकल जो होता है बच्चे मुझे फ़ोन चाहिए, वो रोने लग जाते हैं, धरती पे लेट जाते हैं और फिर जो अपने पाँव को, हाथों को ज़मीन पे मारना शुरू कर देते हैं, मुझे नहीं पता मुझे फ़ोन चाहिए। तो वो क्या है, इड है उनके अंदर। इड मीन्स जो प्लेजर प्रिंसिपल पर काम करते हैं कि मुझे मज़ा आ रहा है तो मैं कुछ भी करूँगा। वो समझ रहे हैं, मान लीजिए मुझे आइसक्रीम खाना है या कुरकुरे खाना है, तो आप क्या करेंगे कि आपको मज़ा आ रहा है तो आप छीन के खा लेंगे क्योंकि आपको भूख लगी है, दैट्स इट. ये प्लेजर प्रिंसिपल पर काम करता है, इड हो गया, ठीक है। अब आप समझ जाएंगे। ईगो कहेगा कि मुझे भूख लगी है, ठीक है, या मुझे आइसक्रीम खानी है। सामने वाले आपने क्या किया, एक बच्चे ने, एक बच्चा है अपनी मम्मी के साथ सड़क पे आइसक्रीम खा रहा है। अब एक छोटे से बच्चे ने देखा अच्छा वो आइसक्रीम खा रहा है, तो उस बच्चे ने उसे छीन के खा ली, तो वो है इड, ठीक है। अब बच्चे को थोड़ी थोड़ी समझ आने लगी है, ऐसे बिहेव करने से काम नहीं चलता, ईगो डेवलप होने लगी है। तो उसने कहा कि मम्मी मुझे भी आइसक्रीम खानी है, आप दस रुपये दे दो, मुझे भी आइसक्रीम खानी है। ये है ईगो, ठीक है। आप एक socially acceptable way of behaving आप निकाल के लेकर आ रहे हैं कि हाँ मुझे ऐसे बिहेव करेंगे तो मुझे जो हमारा समाज है, सोसाइटी है, वो क्या करेगी, एक्सेप्ट कर लेगी, तो वो होगी ईगो, ईगो डेवलप हो रही है। एक हो जाती है super ego. Super ego means यहाँ पर आप ये मेज़र करते हैं क्या मैं जो कर रहा हूँ वो सही है या गलत है, आपके अंदर से इनर वॉइस आना शुरू हो जाती है, ठीक है। जैसे कि आपके पेरेंट्स के पास अभी पैसे नहीं हैं, आपको पता है, तो आपकी आवाज़ कहेगी कि अभी ना अंदर से आप, होता है ना कि आ, मेरा मन है शायद मैं आज चाउमीन खाऊं या फिर आज बर्गर खा लेता हूँ या फिर कोई पार्टी कर लूँ, लेकिन आप कहेंगे अभी ना बजट नहीं है भाई, फैमिली कंडीशन अच्छी नहीं है, तो रहने दे, शायद सही नहीं होगा। या फिर आपका जब किसी से झूठ बोल रहे हैं, किसी को चीट कर रहे हैं, तो नॉर्मली आपको ये होगा नहीं यार मुझे ऐसा करना नहीं था। तो वो सुपर ईगो आपको बताती है कि मॉरली आप सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। तो चलिए अब थियरी पर चलते हैं। ये आपको समझ में आ गया होगा इड ईगो सुपर ईगो, मैंने एग्जाम्पल समझाया। अब हम थियरी पढ़ते हैं। यहाँ पर जो नेचर होता है इसका प्रिमिटिव नेचर होता है, इंस्टिंक्चुअल, इंस्टिंक्ट्स पर बेस्ड रहती है, ठीक है। ये कॉन्शियस जो हमारी करंट अवेयरनेस पर, रैशनल हमें तर्क देती है, ठीक है। मॉरल और सोसाइटल, ठीक है, ये जैसा कि मैंने बताया सोसाइटी को देखकर मॉरली ये जो रिस्पॉन्स करने की हमारी जिम्मेदारी हमारी सुपर ईगो की होती है। फंक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पर immediate gratification, immediate pleasure find out करता है कोई भी बच्चा जो इड के अंडर है जो काम करता है, जैसे कि उनकी बेसिक नीड्स को पूरा करना, driven by the pleasure principle. Pleasure principle के बेस्ड है जो ये काम करते हैं कि हाँ मुझे अच्छा लग रहा, पसंद है, मुझे मज़ा आ रहा है तो मैं करूँगा। ओके, कॉन्शियसनेस की बात करते हैं तो यहाँ ये अनकॉन्शियसली होता है, बच्चे को कुछ नहीं पता होता, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे कि बच्चा रो रहा है उसे खाना चाहिए, जैसे कि मैंने बताया एग्जाम्पल आपको। ईगो की बात करते हैं, पहले सुपर इड की बात करते हैं, अच्छी तरह आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। तो मोटिवेशन, मोटिवेशन क्या कहता है कि भी अकॉर्डिंग टू सिगमंड फ्रॉयड यहाँ पर ना बच्चे के अंदर भी सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है sexual impulses. According to Sigmund Freud एक बच्चे में सेक्सुअल डिज़ायर्स होती हैं, ठीक है। तो इमीडिएट सेटिस्फेक्शन जैसे हंगर, थ्रस्ट, ये सब ये जो इमीडिएट, मुझे भूख लगी है तो खाना दो, पानी पीना है तो मतलब प्यास लगी है तो पानी दो, बस चाहिए तो चाहिए। तो ये मोटिवेशन लेवल हमारी वो एनर्जी होती है। इम्पल्सिवनेस, हाईली इम्पल्सिव होते हैं, आपने देखा होगा बच्चे हैं जो कितना बुरा हाल कर देते हैं पेरेंट्स का कई बार एक छोटी सी जिद के लिए। तो हाईली इम्पल्सिव कहेंगे क्योंकि उनको इंस्टिंक्ट्स के आधार पर काम करें, उनकी डिज़ायर है ये। कॉन्फ्लिक्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट होगा वो ईगो और सुपर ईगो के साथ होगा, क्योंकि यहाँ पर बच्चा प्लेजर प्रिंसिपल पर काम कर रहा है और ईगो रियलिटी प्रिंसिपल पर काम करती है, सुपर ईगो मॉरल और सोसाइटल बेस्ड है जो काम करती है। तो यहाँ पर आपको है ना इनके साथ है जो क्या दिखेगा, कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलेगा। डेवलपमेंट की बात करें तो present from birth and the remain relatively stable. अब ऐसा नहीं है कि आपके पास अब एक दो साल तक ईड रहती है, लंबे समय तक रहती है, लगभग ताउम्र रहती है। लेकिन इस जब हम बड़े हो जाते हैं तो हमारे अंदर इड के साथ साथ ईगो भी होती है, जो कि इड को अभी आपको समझ आएगा ये बातें कैसे काम करती हैं। सो इड के बाद आपको समझ आ गया इड भाई अब आप में भी है, मुझमें भी है, सब में है इड, ठीक है।
सो, अब ईगो की बात करते हैं फंक्शन की, तो balance the desire of id. अब देखिए भूख लगी है आपको, मुझे भी भूख लगी है, ठीक है, हम दोनों एग्जाम्पल से समझते हैं। भूख लगी है तो एक बार तो ऐसी भूख लगती है दिन में कि भाई अब जो भी मिल जाए, किसी से मिल जाए, हम खा जाएंगे, है ना। लेकिन हमारी ईगो क्या कहती है, नहीं, this is the not right way to do, understand. हम क्या करेंगे, घर जाएंगे, मम्मी को बोलेंगे मम्मी आज ये बना दो, फिर हम क्या करेंगे, खाना खाएंगे, सोशली एक्सेप्टेड बिहेवियर करेंगे, या फिर हम कहें कि किसी या जो होटल में जा रहे हैं वहाँ पर हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आप ये हमारे लिए दो, आप पैसे देंगे, फिर हमें जो खाना खाएंगे। तो ऐसा इड अभी भी है, डिज़ायर ऑफ the id को बैलेंस करती है, किसके साथ, रियलिटी प्रिंसिपल पर काम करती है कि रियलिटी में क्या होना चाहिए सिंपली। तो work on the reality principle, ये कॉन्शियस लेवल पर होती है, वो अनकॉन्शियस पर थी इड, अब ये ईगो है, ये क्या होती है, कॉन्शियस लेवल पर। हाँ, हमें पता होता है व्हाट्स गोइंग ऑन, ठीक है। एक अडल्ट, ये एग्जांपल आप कर लीजिएगा। मोटिवेशन लेवल, मोटिवेशन लेवल ये होता है कि हमें इड की जो डिज़ायर है उनको बैलेंस करना होता है, किसकी हेल्प से, रियलिटीज़ जो हमारी सोसाइटी में नॉर्म्स बने होते हैं, रूल्स बने होते हैं, उनको एक्सेप्ट करने के लिए। मान लीजिए मान लीजिए आपको कोई पसंद है, लड़का या लड़की कोई भी आपको पसंद है, तो आप ऐसा थोड़ी है कि आप जाते ही उसको कहेंगे चल चल मेरे साथ शादी कर ले, ऐसा नहीं होता है ना। सोशली नॉर्म्स क्या कहते हैं, पहले आप जान पहचान करेंगे, फिर आप अपने पेरेंट्स, उनके पेरेंट्स से बातचीत करेंगे, फिर आपकी शादी होगी, ठीक है। तो इड सभी में है, अभी भी है, आगे भी रहेगी, लेकिन उनको ईगो के साथ जो बैलेंस किया जाता है। इम्पल्सिविटी की बात करें तो अब यहाँ पर इम्पल्सिविटी कम देखने को मिलेगी, ठीक है। और कॉन्फ्लिक्ट्स की बात करें तो यहाँ पर जो ईगो, सुपर ईगो के साथ है जो, और इड की जो इम्पल्सिस के साथ है जो, आपको क्या देखने को मिलेगा, कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलेगा। तो कॉन्फ्लिक्ट तो काफ़ी ईजी आपको समझ में आ रहा होगा। ये अर्ली चाइल्डहुड में है जो क्या हो जाती है, डेवलप होना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो हो गया हमारा, ईगो भी हो जाती है। अब सुपर ईगो की बात कर लेते हैं। अभी आपको ये तो समझ में आ गया होगा यहाँ पर ईगो वो वाली ईगो नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो सुपर ईगो की बात कर लेते हैं। भाई सुपर ईगो क्या कहेगी, जो मॉरली एथिकल स्टैंडर्ड्स पर काम करती हैं, परफेक्शन, परफेक्शनिज्म पर हम कह सकते हैं। कैसे परफेक्शनिज्म का एग्जाम्पल क्या दें, मान लीजिए हाँ आप दो फ्रेंड्स हैं, ठीक है, आपका फ्रेंड हो सकता है कल को पैसे वाला हो जाए, ठीक है, और आप हो सकता है गरीब रह जाएं, या गरीब नहीं कहेंगे, गरीब थोड़ा ज़्यादा ऑकवर्ड सा लगता है ना कि अरे यार हमको गरीब कर दिया। तो हो सकता है आपका फ्रेंड, चलो आपको पैसे वाला कर देते हैं, ठीक है, आप पैसे वाले हो गए हैं और आपके फ्रेंड मॉडरेट लेवल पर, उसकी इनकम इतनी अच्छी खासी नहीं है। तो आपने क्या किया, एक दिन उसको गालियाँ देना शुरू कर दिया, बैड वर्ड्स का आप यूज़ करें, उसको you know घर से निकाल दिया। फिर आपको बाद में रियलाइज़ हुआ यार मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे उसके साथ चीट नहीं करना चाहिए था, ऐसा मिसबिहेव नहीं करना चाहिए। तो वो क्या है, super ego. Super ego mostly unconscious level पर होती है, ठीक है, आपको बाद में रियलाइज़ होता है यार नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए था। फीलिंग गिल्टी, for telling a lie because it good goes against one's moral value, क्योंकि हमारी मॉरल वैल्यूज़ के बिल्कुल अगेंस्ट होता है कि हम किसी को झूठ बोलें, किसी के साथ चीट करें। ये हमें सुपर ईगो बता दिया। और कितना भी बुरा आदमी हो भाई, एक बार सभी को ऐसा होता है फर्स्ट टाइम कि मुझे ऐसा उसके साथ नहीं करना चाहिए था, लेकिन धीरे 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 उनकी हैबिट बन जाती है, फिर उन चीज़ों को भूल जाते हैं, ठीक है। So motivation level, moral excellence की आपको सोसाइटी एक्सेप्ट करे, जितना बेहतर आप परफॉर्म करेंगे उतना जल्दी आपको सोसाइटी इन मामलों में एक्सेप्ट करेगी, क्योंकि आप सोसाइटी के जो नॉर्म्स को जो फॉलो कर रहे हैं। ये भी लेस इम्पल्सिव होती है, कॉन्फ्लिक्ट इडो ईगो के साथ होगा यहाँ पर, और ये during early childhood as a result of socialization learning moral value. जैसे आप सोसाइटी में जाते हैं धीरे धीरे ये चीज़ें आप में डेवलप होना शुरू हो जाती है। दो टॉपिक कवर हो गए हैं। सो वीडियो लंबी हो रही है ना भाई, लेकिन आपको समझ में आ रहा है, मुझे इस बात की खुशी है, शायद आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो इड ईगो सुपर ईगो कर लिया। अब बात आती है, मान लीजिए हमने यहाँ पर क्या किया कि यहाँ पर जैसे कि मैंने एग्जाम्पल लिया था आपको कि आप एक लड़का या लड़की से शादी करना चाहते हैं, आपने ऐसे ऐसे बात की, लेकिन आपके मन में है उसको देख के कि आ, मुझे उससे शादी करनी है, ठीक है, लेकिन जब आपने उसको प्रपोज़ किया तो उसने मना कर दिया, हो सकता है, लेकिन जैसे ही आपने मना किया तो आप कहते हैं बड़ी नकचढ़ी है, बड़ी बड़ा नकचढ़ा है, है ना, मतलब इतना भी क्या एटीट्यूड, आप इस तरह की बातें करते हैं, हम किसी से कम थोड़ी है, हमारे पास तो सत्तर आएंगी, आप लोगों ने देखा भी होगा छत्ती आएंगी छत्ती जाएंगी, भाई छत्ती आएंगे छत्ती जाएंगे ये भी हो सकता है, ठीक है, छत्ती means there is thirty six, okay. So ऐसा होता है भाई। तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, अपनी ईगो को, you know, आपको ठेस होती है, वहाँ पर ठेस पहुँचती है, थोड़ा सा हार्ट होते हो आप, यार किसी ने रिजेक्ट कर दिया तो थोड़ा सा बैड फील तो होता ही है अंदर से, है ना, जेन्युइनली होता है भाई, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपके साथ उसको नहीं हुआ होगा, ठीक है, जिसने के कोई और पर्सन है, आपके फ्रेंड है, शायद उसको भी किसी ने रिजेक्ट किया हो, ऐसा नहीं है कि उसके साथ नहीं हुआ होगा, उसको भी बुरा लगा हुआ हो, होगा और आपको भी लग रहा है, तो it's common, आप रिलैक्स रहिए। लेकिन हम रिलैक्स नहीं रहते, हम क्या करते हैं, वो नक चढ़ाया, हमें किस चीज़ की कमी है, हमारे पास पैसा है, गाड़ी है, और कुछ आ जाएगा, और कुछ आ जाएगी, ठीक है, ऐसा हम करते हैं। तो वो क्या है, defence mechanism. We just trying to defend our self with feeling of those anxiety वाली फीलिंग, समझ रहे हैं कि आपको एनजाइटी हो रही है वहाँ से, यार उसने मुझे रिजेक्ट कैसे कर दिया भाई, आप लोग एक बार तो बहुत चक्के रह जाते हैं ना, तो कोई बात नहीं, लेकिन आप जो अनकॉन्शियसली क्या करते हैं, उन फीलिंग से लड़ने की कोशिश करते हैं, अपने आप को उन फीलिंग से बचाने की कोशिश करते हैं, और जब आप ट्राई करते हैं उन फीलिंग से लड़ने के लिए तो उस मैकेनिज़्म को कहा है, कहा जाता है डिफेंस मैकेनिज़्म। डिफेंस मीन्स आप खुद को डिफेंड कर रहे हैं उन एनजाइटी भरी फीलिंग से।
उम्मीद है मुझे या, कि आपको समझ आ गया होगा। जैसे कि मान लीजिए आप डर गए हैं, आप मान लीजिए डर गए हैं, भाई कोई बात नहीं, सभी को, हर कोई डर जाता है भाई, किसी ना किसी वजह से डर जाता है। मान लीजिए सड़क पे आप चल रहे हैं, सडनली किसी ने हॉर्न प्रेस किया, आप ऐसे डर जाते हैं, ठीक है। तो सीधी है यार, तुम्हें दिखाई नहीं देता, हम उस पर गुस्सा हो जाते हैं, कोई बात नहीं, हम डर गए, एक्सेप्ट करो अपने आप को, लेकिन हम ऐसा नहीं करते। तो उस टाइम जो एनजाइटी होती है वो भी डिफेंस मैकेनिज्म होता है। चलिए हम देखते हैं, अब आप ये बताइएगा कमेंट में कि आपने कौन-कौन से डिफेंस मैकेनिज्म अब तक यूज़ किए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला आता है भाई रिप्रेशन। रिप्रेशन में हम क्या करते हैं, जहाँ पर हम अपनी फीलिंग्स को you know repress कर देते हैं हमारे अनकॉन्शियस माइंड में, थॉट्स को, मेमोरीज को, ठीक है, जिनको हम अवॉइड करना चाहते हैं। मान लीजिए यही हमारा जो ब्रेकअप वाला एग्जाम्पल, उन्होंने जो रिजेक्ट कर दिया, तो आगे जब कभी भी उसके लड़के या लड़की की बात आपके सामने चलेगी, आप उनको अवॉइड करना शुरू कर देंगे, समझ रहे हैं। अवॉइड करना शुरू करें, इसका मतलब आप रिप्रेशन कर रहे हैं शुरू। आपने, आपके दिमाग से वो चीज़ें गई नहीं है बिल्कुल भी, आपके ब्रेन में है, लेकिन वो सबकॉन्शियस लेवल पे है, सेकंड स्टेज पे है, थोड़ा सा कुरेदने पर वो बाहर आ जाएंगी, समझ रहे हैं। तो रिप्रेशन मीन्स आप ट्राई कर रहे हैं उन चीज़ों को अवॉइड करने के लिए, ताकि आप जो डील कर सके उस एनजाइटी से अच्छी तरह। तो ये एग्जाम्पल हो गया रिप्रेशन का। डिनाइल, डिनाइल जब आप है ना रिफ्यूज़ करते हैं या एक्सेप्ट करने के लिए मना कर देते हैं रियलिटी और ट्रूथ को। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम ले कि आप स्मोकिंग कर रहे हैं, ठीक है, या फिर आप अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है, तो आप क्या कह रहे हैं, आप उसको भाई इतना बुरा होता नहीं है जितना लोगों ने इसको बना दिया। स्मोकिंग में क्या रखा है भाई, इतनी बुरी कहाँ है, इसमें तो कुछ, कुछ गड़बड़ नहीं होती, वो तो यार गलत तरीके से पीते हैं, आप लोग ऐसे कर रहे हैं। तो वो क्या है, डिनाइल। आप स्मोकिंग कर रहे हैं, आपको पता है ये गलत है, लेकिन फिर भी आप जो सच को एक्सेप्ट करने की बजाय क्या कर रहे हैं, वहाँ पर नकार रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, ठीक है, इमोशनल पेन से बचने के लिए कि कहीं मुझे इमोशनली पेन, तो ऐसा होता है ना कि पेरेंट्स आजकल क्या होता है, बच्चे समझदार हो रहे हैं, वो टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, वहाँ पर एड्स दिखाई जाते हैं कि smoking is injurious to health, तो वो कहते हैं कि पापा आप क्यों स्मोकिंग करते हो, तो बेटा कोई बात नहीं, एक, एक दो, एक आध, एक आध बार कर लेते हैं, ऐसा कुछ होता नहीं है इसको करने से ना। तो फिर यहाँ पे पैकेट पे क्यों लिखा है, ये भी तो सवाल है ना। तो वो क्या करें, इमोशनल पेन से बचने के लिए उस चीज़ को, सच को ठुकराने लग जाते हैं, तो डिनाइल, अंडरस्टैंड। नेक्स्ट आता है प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन का तो आप लोगों ने सभी ने यूज़ किया होगा। प्रोजेक्शन मीन्स जैसे कि प्रोजेक्टर में होता है, लाइट बाहर निकलती है, वाइट पर्दे पे डाली जाती है, वहाँ से जो आप स्क्रीन पर देखते हैं जो भी लाइट में है, जो उसमें जो भी फिल्म वगैरह होती है। तो प्रोजेक्शन में ऐसा ही होता है, when individual attribute their own undesirable thought, feeling, qualities of someone else, किसी दूसरे पर डालते जा रहे हैं। जैसा कि मैंने एक प्रीवियस वीडियो भी इस पे बनाई थी, उसमें मैंने एग्जांपल दिया था कि एक हस्बैंड वाइफ है। अब हस्बैंड ने क्या किया, अपने कलीग की फ़ोटो दिखा दी भाई वाइफ को कि भाई ये हमारे साथ है जो काम करती है। अब जो वाइफ को है ना, कोई अपने ऑफिस में, उनके ऑफिस में कोई पर्सन है जो पसंद है, मतलब उसकी पर्सनैलिटी से लेकर ले लगा लीजिए आप, या उसके ट्रेट से लेकर लगा लीजिए, लेकिन उसने क्या किया, अपनी फीलिंग्स को बयां करने की बजाय ये कहने लगी कि तुम तो आ, किसी दूसरी लेडीज़ के चक्कर में हो भाई, तुम्हारा तो शायद अफेयर चल रहा होगा, ठीक है, तुम इतना ज़्यादा उस पर फोकस मत किया करो। इस तरह की बातें शायद लेडीज़ ने या फिर एक जेंट्स ने जो उनको बोल दी होगी, अपनी वाइफ को बोल दी होगी, या एक वाइफ ने अपने हस्बैंड को बोल दी होगी। तो वो प्रोजेक्शन है कि आप अपनी फीलिंग्स अन, जो सप्रेस्ड फीलिंग्स है या फिर हम कह सकते हैं अनडिज़ायरेबल थॉट जो सोशली एक्सेप्टेबल नहीं है, वो आप है जो दूसरों पर प्रोजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। रैशनलाइजेशन, जब आप तर्क देते हैं, तर्क कैसे, जैसे कि मैंने बताया आप है जो स्मोकिंग करते हैं या अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, तो आपने कहा कि यार डॉक्टर ने कहा है कि सेवेंटी एम एल का तो पैग हम पी सकते हैं डेली, ये तो एज ए मेडिसिन काम करता है। तो रैशनलाइजेशन करें, आपको पता है कि ये हार्मफुल है, ठीक है, लेकिन इस इतने मामले में नहीं है, है ना। आप रैशनलाइज करते हैं, प्रोवाइडिंग लॉजिकल और सोशली एक्सेप्टेबल, कि डॉक्टर ने बोल दिया तो भाई सोशली एक्सेप्टेबल है, लॉजिकल, इसके पीछे तो रीज़न भी है कि भाई हमारा जो ब्लड है जो सर्कुलेशन बना रहता है। तो रैशनलाइजेशन का हम, आपने देखा होगा आपकी फैमिली में काफ़ी मेंबर करते होंगे ऐसा काम। रिग्रेशन, रिग्रेशन एक ऐसा है जब भी आप एंजाइटी वगैरह फील करते हैं तो आप अर्ली स्टेज ऑफ डेवलपमेंट, इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है कुछ बच्चे जैसे कई बार डर जाते हैं, उनको एंजाइटी होने लग जाती है तो सब अपने थंब को सक करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि सबसे कॉमन है थंब सकिंग है जो सबसे कॉमन बच्चों के अंदर अर्ली स्टेज डेवलपमेंट में जो क्या होता है उनको आदत होती है। तब जब वो उसको रिट्रीव कर लेते हैं उसी स्टेज को, समझ रहे हैं, उसे रिग्रेशन कहते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट मीन्स क्या होता है कि आप अपने इमोशंस को, थॉट्स को, फीलिंग्स को, फियर्स को, सबको डिस्प्लेस कर रहे हैं जिस जहाँ पर आपका बस नहीं चलता। जैसे कि इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है बॉस का, कि आपको बॉस ने कॉलेज में कह रहा हूँ मैं, ऑफिस में डांट दिया, ठीक है, आप काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हो गए हैं, तो आपने जो गुस्सा आप बॉस पे तो निकाल नहीं सकते, क्योंकि अगर आपने निकाला तो भाई आप कंपनी से निकाल दिए जाओगे। तो आपने क्या किया, अपने फैमिली मेम्बर्स पर, अपनी वाइफ पर जाकर तो थोड़ा गुस्सा निकाल दिया, क्या तुम ऐसे नहीं कर सकती वैसे, you know, आप अपनी जो इमोशंस को डिस्प्लेस कर रहे हैं उस एंजाइटी से बचने के लिए कि आप बॉस को कुछ नहीं कह सकते, है ना, वहाँ पर एंजाइटी होती है, गुस्सा आता है, फ्रस्ट्रेशन होती है, तो हम उस फ्रस्ट्रेशन से बचने के लिए, उस फीलिंग से बचने के लिए हम अपनी फैमिली पर गुस्सा उतार देते हैं। फिर आपकी वाइफ कहेगी भाई तुम बाहर का गुस्सा हम पे क्यों उतार रहे हो, फिर झगड़े हो जाते हैं ना। सो ये डिस्प्लेसमेंट का कारण है। सब्लिमेशन, सब्लिमेशन मान लीजिए किसी बच्चे को इतना गुस्सा आता है कि छोटी छोटी बात पे लड़ने को आतुर, लड़ने को आतुर means ready to fight, always ready to fight, ठीक है। तो हमने क्या किया, उसको कहा कि आप बॉक्सर बने, पंचिंग बॉक्स लीजिए, वहाँ पर आप पंच कीजिए, अपनी एनर्जी को ट्रांसफ़र कीजिए, आप सब्लिमेट कर रहे हैं एनर्जी को, समझ रहे हैं जो अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर होता है, सोशली अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर, कि आप लोगों से जाकर झगड़ रहे हैं तो वो अच्छा नहीं होगा, कल को आप पर केस हो जाएंगे, सोशली अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर है। लेकिन आप रिंग में जाकर किसी को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, दैट्स इट, वो ओके, वो गेम है भाई, है ना। सो आप ऐसे अपनी एनर्जी को सब्लिमेट कर सकते हैं, समझ रहे हैं। रिएक्शन फॉर्मेशन, मान लीजिए वही बात जैसे कि मैंने बताया, उसने आपको रिजेक्ट कर दिया, ठीक है, तो आपने क्या कहा, हम्म, ये मेरे मेल की नहीं थी, या फिर ये मेरे मेल मतलब हम हैं जो दोनों के एक जैसे, आ, हमारे ट्रेट्स नहीं थे या हमारी थिंकिंग नहीं मिलती थी, या वो मेरे, आ, हम क्या कह सकते हैं, मेरे लेवल की नहीं थी, है ना। मेल को आप लेवल कह सकते हैं, हमारे हिंदी में, हमारे कल्चर में ऐसा कहा जाता है कि उनका उसका मेल हो गया, मेल मीन्स मैच हो गया, ठीक है। तो वो मेरे मैच की नहीं थी या मेरे लेवल की नहीं थी या मेरे लेवल का नहीं था, अगर किसी ने ऐसे रिजेक्ट किया है तो रिएक्शन फॉर्मेशन कि आप अपोजिट फीलिंग वहाँ पर क्रिएट करें, हालांकि आप उसे पसंद आज भी करते हैं, अगर वो हाँ कर दे तो अभी आप शादी कर लेंगे, लेकिन अब उसने मना कर दिया तो भाई आपका क्या बस चलेगा बताओ, है ना। तो कोई बात नहीं, तो आप उस शायरी को ध्यान में रखिएगा, अब सुधर जाइएगा, ठीक है। अगर दिखे तो फिर साइड से गुजर जाइएगा, समझ रहे हैं ना। इंटेलेक्चुअलाइजेशन की बात है, तो आप इंटेलेक्चुअली जब अपनी फीलिंग्स इमोशंस को हैंडल करना सीख जाते हैं। मान लीजिए आपकी फैमिली में किसी के साथ ऐसा ना करे भगवान कभी, लेकिन आपकी फैमिली में मान लीजिए ऐसा हो जाता है इवेंट्स कि किसी के साथ कुछ ट्रामा हो जाता है, कुछ इवेंट ऐसी हो जाती है, तो आप उनसे काफ़ी अटैच्ड हैं, इमोशनली काफ़ी अटैच्ड है, तो आप क्या करेंगे, दुख तो होगा भाई सभी को, शायद आप रोने भी लग जाए, लेकिन आप रोने की बजाय वहाँ पर काम करना शुरू कर देते हैं, लोगों को पानी पिलाना शुरू कर देते हैं, खाना खिलाना शुरू कर देते हैं, ठीक है, साफ़ सफाई का काम करें, अपने इमोशंस को डेविएट, अपनी जो थिंकिंग प्रोसेस को अलग अलग जगह जो आप बांट रहे हैं उस एनर्जी को, तो वो इंटेलेक्चुअलाइजेशन कहते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं। ये है डिफेंस मैकेनिज्म जो कि सिगमंड फ्रायड ने दिए थे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गए होंगे और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा इनमें से कौन सा डिफेंस मैकेनिज्म आपने अभी तक यूज़ किया है, और मेरे हिसाब से आपने सभी यूज़ किए होंगे, एक रिप्रेशन को छोड़कर, शायद रिग्रेशन को छोड़कर। ओके, तो यहाँ पर हो जाता है हमारे पास तीन टॉपिक कंप्लीट और हमारा last topic development of personality. उसके बाद हमारा सिर्फ एक टेक्निक्स रह जाएंगी और एक साइकोथेरेपी और काउंसलिंग के बीच में डिफरेंस। काफ़ी छोटे टॉपिक हैं, इनको मैं जल्दी जल्दी कवर करने की कोशिश करता हूँ। एक मेन टॉपिक ये रह जाता है डेवलपमेंट ऑफ पर्सनैलिटी। अब according to Sigmund Freud psychoanalytical theory, अब देखिए यहाँ पर साइको एनालिटिकल थियरी सिगमंड फ्रायड ने दी थी, कभी आप ये कहे अब ये साइको एनालिटिकल क्या है, इसी को बोलते हैं, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग ना एक साइकोसेक्सुअल स्टेजेस होती हैं चाइल्डहुड के दौरान, जिनमें से सभी बच्चे हैं जो गुजरते हैं, पास आउट होते हैं, ठीक है। Freud stage of psychosexual development have a pre determined sequence. पहले से ही एक सीक्वेंस, अब जो हम बात करेंगे जैसे ओरल एक्स, ये जो एक्सेसिव ओरल स्टिमुलेशन, अरे नहीं नहीं, ओरल, जेनिटल, फैलिक, एनाल, ये वाली स्टेज है, ठीक है। तो ये तो इसके अंदर सब पार्ट हो गया, ठीक है। सो It leads to either successful development of a healthy personality और leads to failure development of unhealthy personality. अगर एक पर्टिकुलर जो हमारी जो डेवलपमेंटल स्टेज है, जैसे कि ओरल स्टेज है, अगर यहाँ पर सक्सेसफुली यहाँ पर कोई इशू नहीं होता है, कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं होता है, तो उनकी हेल्दी पर्सनैलिटी एवरी स्टेज, जैसे ही वो एक स्टेज से दूसरी स्टेज में एंटर करेंगे, ऐसे ही सक्सेसफुली वो एंटर करते रहें तो उनकी हेल्दी पर्सनैलिटी होगी, अदरवाइज वहाँ पर अनहेल्दी पर्सनैलिटी आपको देखने को मिलेगी। तो कैसे ये साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंटल जो फेज़ है हमारी पर्सनैलिटी को अफेक्ट करते हैं, अभी हम समझते हैं। सबसे पहली, अब आप, मैं बता रहा था आपको ईयरबड्स अगर आप यूज़ करना चाहें तो बेशक करें, अदरवाइज़ आप है जो अभी वीडियो को बेशक मत देखिए, ठीक है। सो पहली बात है ओरल स्टेज, ठीक है। ओरल स्टेज में क्या होता है, टाइम पीरियड आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये पहली जो स्टेज है हमारा फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ, जहाँ पर जो इन्फेंट का जो फोकस होता है, जो शिशु का, शिशु मीन्स जो बच्चा होता है, उसका फोकस होता है माउथ पर। अब आपको पता होगा कि बच्चे की यहाँ पर बेसिक नीड कैसे कंप्लीट की जाती है, ब्रेस्ट फीडिंग से मदर करती है या फिर बॉटल फीडिंग से, निप्पल के थ्रू है जो उनको दूध पिलाया जाता है, ठीक है। सो अब देखिए बच्चे की जब बेसिक नीड, उसको ये पता है कि मुझे खाना ना इस तरह मिल रहा है, मतलब मैं ना जब मुंह का यूज़ कर रहा हूँ अपने लिप्स का, टंग का, माउथ का, तब मेरी बेसिक नीड्स कंप्लीट हो रही है। तो इस वजह से इस दौरान ओरल स्टेज के दौरान बच्चे का जो सोर्स ऑफ प्लेजर है, सोर्स ऑफ ग्रेटिफिकेशन है, सेटिस्फैक्शन लेवल है, वो माउथ बन जाता है। आपने नोट किया होगा कि बच्चे इस स्टेज में थम सक करते हैं या फिर जो भी कोई चीज़ दोगे आप वो मुंह में डाल लेंगे, कोई भी चीज़ दो, ठीक है। सकिंग, स्वेलोइंग, चीज़ें निगल जाते हैं, स्पिटिंग, बिटिंग, काटना। आपने देखा होगा कि आप जैसे ही बच्चे के हाथ पे आप सोच रहे हैं कि वो मज़े में कर रहा है, उसको मज़ा हकीकत में आ रहा है भाई, वो ओरल स्टेज में है, उसको पता है, वो ये सोच रहा है कि ये भी एक टाइप से मिल्क है, ठीक है, या ये मेरी जो भूख शांत कर देगा, ठीक है। तो इस तरह ये ये होता है, ठीक है। यहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट होता है ना ओरल स्टेज में, वो विनिंग प्रोसेस होती है कि आप बच्चे का, आप लोगों ने देखा हो कुछ बच्चे ना चार साल पाँच साल तक है जो ब्रेस्ट फीडिंग करते हैं या फिर बॉटल फीडिंग करते हैं, तो उनको पेरेंट्स को काफ़ी प्रॉब्लम होती है। सो यहाँ पर विनिंग प्रोसेस मीन्स आप जो दूध छुड़वा रहे हैं, ब्रेस्ट फीडिंग छुड़वा रहे हैं या फिर बॉटल फीडिंग छुड़वा रहे हैं, आप गिलास में दीजिए या जो छोटी गिलासियाँ होती हैं उनमें दीजिए, ठीक है, या छोटे जो कप होते हैं मिल्क वाले हैं ना, उनमें आप है जो दूध दे सकते हैं। तो यहाँ पर ये कॉन्फ्लिक्ट होता है। ओरल आपको समझ में आ गया होगा, जो प्लेजर, सोर्स ऑफ प्लेजर है वो माउथ होता है, ये ओरल स्टेज का है, समझ में आ गया आपको। अगर मान लीजिए बच्चा ज़्यादा समय तक एक्सेसिव हो रहा है तो हम यहाँ पर कहेंगे एक्सेसिव ओरल स्टिमुलेशन। अगर वो काफ़ी जल्दी है जो उनकी है जो वीनिंग प्रोसेस करवा दी जाती है, उनको है जो दूध छुड़वा दिया जाता है उनका, तो हम कहेंगे कि वहाँ पर इनसफिशिएंट ओरल स्टिमुलेशन। इनसफिशिएंट में उनको क्या होगा भाई, एक्सेसिव में तो वो डिपेंडेंट हो जाएंगे अपने पेरेंट्स पर या अपने एनवायरनमेंट के लोगों पर है जो डिपेंड हो जाते हैं। इनसफिशिएंट ओरल स्टिमुलेशन के अंदर वो क्या होता है, उनको नेग्लेक्ट, नेग्लेक्ट हम कहेंगे कि उनको नेग्लेक्ट वाली फीलिंग आती है कि मुझे ना नेग्लेक्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह की बातें होती हैं। ये इस तरह जो क्या होता है, अगर सक्सेसफुली यहाँ पर है जो रिजोल्यूशन हो जाता है हमारे पास कि बच्चे को है जो समय पर है जो बिल्कुल टाइम टू टाइम है जो ये चीज़ें हो रही हैं, तो वो नेक्स्ट स्टेज में एंटर कर जाएगा और यहाँ पर उसको ट्रस्ट डेवलप होगा कि हाँ मेरी बेसिक नीड्स कंप्लीट हो रही है, कैपेसिटी फॉर डिपेंडेंसी कि दूसरों पर अभी तक वो डिपेंड है, that's it, ठीक है। नेक्स्ट स्टेज आती है हमारे पास एनाल स्टेज। एनाल स्टेज में क्या होता है भाई, अब तक जो सोर्स ऑफ प्लेजर हमारे बच्चे का जो माउथ पर था वो अब चेंज हो जाता है, वो आ जाता है elimination and retention of faeces. अब आप यहाँ पर देखिए elimination and retention of faeces, आपने देखा हो कि बच्चे कहीं पर भी सुसु कर देते हैं, कहीं पर भी पोटी कर देते हैं, और आपने देखा होगा कि जब जहाँ बच्चे सुसु करते हैं तो वहीं पर खेलने लग जाते हैं उसी सुसु में, ठीक है, या पोटी के साथ छेड़खानी करने लग जाते हैं, तो उनको मज़ा आता है वहाँ पर, ठीक है। तो सोर्स ऑफ प्लेजर देखिए कितना बदल गया है। हालांकि शायद अभी आपको थोड़ा सा हंसी आ रही है तो आप हंस सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें समझने की है, ऑब्जर्व करने की, आपके एनवायरनमेंट में आप चीज़ें देखिए, उन बच्चों को देखिए, अपने पेरेंट्स से पूछिए, ये चीज़ें आप पूछ सकते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट आता है ना बच्चे के लिए, वो टॉयलेट ट्रेनिंग आती है। भैया मुझे ना टॉयलेट के लिए भेज रहे हैं, या आप सुसु करके आओ, आप मुझे बताओ, जब आपका बाथरूम आ रहा है, टॉयलेट आ रही है तो आप मुझे बताओ, मम्मी बोलती है, बोलती है ना, तो आपको बताया जाता है कि आप टॉयलेट में जाओ, ऐसे आपको बैठना है। मीन्स यहाँ पर क्या हो रहा है, कंट्रोल बच्चा सीख रहा है, कैसे मैं अपनी बॉडी पर कंट्रोल कर पा रहा हूँ। सो एनाल स्टेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कॉन्फ्लिक्ट आपको पता चल गया टॉयलेट ट्रेनिंग में, कंट्रोल देयर बॉडी। यहाँ पर जो सक्सेसफुल रिजोल्यूशन वो कॉम्पिटेंस और कंट्रोल को लेकर आती है, ठीक है। Child wishes to handle his faeces, बच्चा चाहता है कि वो अपनी जो, अ, फीसिस को या टॉयलेट ट्रेनिंग को कंप्लीट करे, सिंपली अगर हम कहें तो, ठीक है। नेक्स्ट आती है हमारे पास phallic stage, three to six year stage. अब फैलिक स्टेज, आप ये स्टेज ध्यान से समझिएगा क्योंकि इस स्टेज में जो दो टॉपिक हैं, ओडिपस कॉम्प्लेक्स और इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स, ये दोनों सिगमंड फ्रॉयड की थियरी का या हम कहें कंप्लीट थियरी का क्रिटिसाइज का कारण बनी। इसी दो कॉन्सेप्ट की वजह से सिगमंड की जो थियरी है वो क्रिटिसाइज की गई सभी साइंटिस्ट के थ्रू या सभी साइकोलॉजिस्ट के थ्रू। सो फैलिक स्टेज में क्या होता है, थ्री टू सिक्स ईयर इस स्टेज के दौरान फोकस जो हमारा जेनिटल एरिया में हो जाता है, प्राइवेट पार्ट्स पर हो जाता है, source of gratification, source of pleasure. और इस दौरान बच्चे सेक्सुअल अट्रैक्शन फील करते हैं अपोजिट सेक्स पेरेंट्स के थ्रू। अभी आपको भी शायद ये सुनकर थोड़ा ऑकवर्ड लग रहा होगा, लेकिन भाई सिगमंड फ्रॉयड ने ऐसा ही कहा है कि जो ओडिपस कॉम्प्लेक्स है मीन्स बॉयज़, यहाँ पर जो बॉयज़ हैं वो क्या करते हैं, बॉयज़ में develop unconsciously sexual desire for their mother, उनकी मदर के लिए उनके अंदर सेक्सुअल डिजायर होती है according to Sigmund Freud. Okay, similarly girls के अंदर भी अनकॉन्शियसली सेक्सुअल अट्रैक्शन उनके फादर के रिगार्डिंग है जो डेवलप होती है अकॉर्डिंग टू सिगमंड फ्रॉयड।
अब जो गर्ल्स में जब ये फीलिंग होती है तो उनको इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स कहा जाता है, जब बॉयज़ में होती है तो उनको ओडिपस कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। ये दो कॉन्सेप्ट थे जिनकी वजह से सिगमंड फ्रॉइड की जो थियरी है उनको क्रिटिसाइज़ किया गया। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Conflict arise as a children developing fear of rivalry, jealousy toward the same sex parent. अब आपने एक, you know, एक आप चीज़ नोट करने की है, देखिए अगर आप नोट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि पापा की परी बोला जाता है, मम्मी का बेटा बोला जाता है कि मम्मी का लाडला बेटा, लाडली बेटी पापा की होती है ना। तो आप कहीं ना कहीं इनको रिलेट करने की कोशिश करेंगे तो शायद आपको कुछ समझ में आए और शायद आप इन चीज़ों को याद रख पाएँ। समझ रहे हैं? ओडिपस कॉम्प्लेक्स it means mummy का बेटा, इलेक्ट्रा मीन्स पापा की परी, ऐसा बोला जाता है ना। तो कहीं ना कहीं हो सकता है, ठीक है, कोई एश्योरिटी नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो कॉन्फ्लिक्ट जो राइज होता है यहाँ पर, बच्चे अपने जो सेम सेक्स पेरेंट है, जैसे कि लड़की अपनी मम्मी को और लड़का अपने पापा को दुश्मन समझने लग जाता है कि ये मेरा एनिमी है जो कि मेरी मम्मी से या मेरे पापा से मेरे प्यार को कम कर रहा है, सिंपली इन सिंपल वर्ड्स में अगर मैं कहना चाहूँ, जिससे कि आप समझ सको। तो अगर यहाँ पर रिजोल्यूशन हमारा सक्सेसफुली रिजोल्व हो जाता है, जो ये कॉन्फ्लिक्ट होता है, जो कॉन्फ्लिक्ट आपने देखा अभी, जो इलेक्ट्रिक कॉम्प्लेक्स और, अ, ओडिपस कॉम्प्लेक्स अगर ये रिजोल्व हो जाते हैं तो यहाँ पर जेंडर आइडेंटिटी क्रिएट होती है और super ego, what is wrong what is right in a social environment, क्या सही है क्या गलत है, ये हम तो मोरल कॉन्साइंस जिसे कहते हैं, इनर वॉइस हम कह सकते हैं कि आने लग जाते हैं कि हाँ ये सही है ये गलत है। जेंडर आइडेंटिटी डेवलपमेंटल फेज में जो ये अगर ये, अ, सक्सेसफुली रिजोल्व हो जाते हैं कॉन्फ्लिक्ट तो। नेक्स्ट आता है लेटेंसी स्टेज। लेटेंसी स्टेज क्या होती है, सिक्स टू इलेवन। अब यहाँ पर आपको क्या देखना है, जो सेक्सुअल एनर्जी, अब देखो मैंने शुरुआत में ही बताया था अकॉर्डिंग टू सिगमंड फ्रॉइड हमारी बॉडी के अंदर लिबिडल एनर्जी होती है, सेक्सुअल एनर्जी होती है, जो कि ना इधर क्रिएटेड नो डिस्ट्रॉय, ये ट्रांसफर होती चली जाती है। तो लेटेंसी पीरियड के अंदर क्या होता है, इन एनर्जी को सप्रेस कर दिया जाता है, रिप्रेस कर दिया जाता है, दबा दिया जाता है। किस वजह से? क्योंकि हम सोशल इंटरेक्ट होना शुरू हो जाते हैं, बच्चे अपने फ्रेंड्स में, पीयर्स ग्रुप में जो खेलना शुरू कर देते हैं, स्कूल में जाते हैं, तो वहाँ पर उनकी एनर्जी है जो डेविएट हो जाती है सिंपली, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आता है उनके अंदर, यहाँ पर जो सक्सेसफुली रिजोल्यूशन होने पर सोशल स्किल्स डेवलप होती है, सेल्फ एस्टीम डेवलप होती है। कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर है जो pronounced as a child energy is channelled into the school and peer relationship, की अपने फ्रेंड सर्कल में, पीयर रिलेशनशिप में जो अपनी एनर्जी को चैनलाइज करना शुरू कर देता है। जेनिटल स्टेज जो कि हमारी आखिरी है, प्यूबर्टी ऑनवर्ड्स है, ये एडोलसेंस और अडल्टहुड में आती है। जो एनर्जी अब रिप्रेस्ड थी, अब ये एनर्जी क्या होना शुरू हो जाती है, सेक्सुअल डिज़ायर जो है हमारे बॉडी के अंदर है जो पैदा होनी शुरू हो जाती है अकॉर्डिंग टू सिगमंड फ्रॉइड, कि यहाँ पर हम जो अट्रैक्शन होती है ना फैमिली में नहीं होती, opposite sex outside our family, हमारी फैमिली के बाहर, जैसे कि आजकल फैशन बना हुआ है बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला, आपको लगभग देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो वो क्या है, sexual desire, attraction, opposite sex की तरफ है जो अट्रैक्शन होना, ये अब जेनिटल स्टेज आती है यहाँ पर, प्यूबर्टी ऑनवर्ड्स, ठीक है। अब आप समझ रहे होंगे यहाँ पर, यहाँ पर जो कॉन्फ्लिक्ट आते हैं वो क्या होते हैं कि आप लविंग रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे, मैच्योर आप सही ढंग से हो पा रहे हैं नहीं हो पा रहे, या फिर हम कह सकते हैं आप रिलेशनशिप बिल्ड कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे, balancing one's own desire and societal norms, खुद की डिज़ायर्स को और सोशल नॉर्म्स का एक बैलेंस क्रिएट करना, ये भी एक चैलेंज है। अगर यहाँ पर इन चैलेंजेस से, इन कॉन्फ्लिक्ट से वो आप आसानी से रिजॉल्व कर पाते हैं या आपके सक्सेसफुली रिजॉल्व हो जाते हैं, तो यहाँ पर आपके अंदर healthy loving relationship, well balanced personality आपकी क्रिएट हो जाती है। अब आपकी पर्सनैलिटी लाइफ टाइम है जो सेम रहेगी, बिल्कुल स्टेबल रहेगी, अगर आप सक्सेसफुली वहाँ से यहाँ तक चलते आ रहे हैं तो according to Sigmund Freud. Hopefully आप यहाँ पर समझ गए होंगे इन स्टेजेस को। सबसे पहले आती है हमारे पास ओरल स्टेज, सेकंड आती है हमारे पास एनाल स्टेज, थर्ड आती है फैलिक, फोर्थ लेटेंसी और फिफ्थ आती है जेनिटल स्टेज। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा ये कॉन्सेप्ट। अगर फिर भी किसी तरह का डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब मैं थोड़ी सी रफ्तार पकड़ता हूँ वीडियो को एंड करने के लिए। टेक्निक्स जो कौन-कौन सी यूज़ की जाती है साइको एनालिसिस में, अब आपको ये तो पता चल गया होगा कि हम अनकॉन्शियस माइंड की बातें कर रहे हैं, तो जो टेक्निक्स मतलब साइको एनालिसिस में जो टेक्निक्स यूज़ की जाती है उनकी बात कर लेते हैं। अनकॉन्शियस कॉन्फ्लिक्ट होंगे, अनरिजॉल्व कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, उनको रिजॉल्व करने के लिए पहली टेक्निक है फ्री एसोसिएशन। फ्री एसोसिएशन में क्या होता है कि बच्चे को बुला लिया जाता है जिसको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, ठीक है, वो बच्चे से हम है ना फ्रीली बात करेंगे। फ्रीली मीन्स उस पर कोई बाउंडेशन नहीं होगा। हम कहेंगे जो भी तुम्हारे ब्रेन में फर्स्ट थॉट आता है बिना मैनिपुलेशन के, विदाउट इनिबिशंस, आपको वो बताना है, वो हमसे शेयर करना होगा। ये होता है फ्री एसोसिएशन कि हम एक क्लाइंट को एनकरेज कर रहे हैं थॉट्स फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए विदाउट सेंसरशिप, विदाउट इनिबिशंस, ठीक है। हम उनको आइडेंटी, अटेंटिवली हम उनको, अ, सुनेंगे, प्रॉब्लम्स को, पैटर्न को, थीम को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ड्रीम एनालिसिस में क्या होता है कि एक सोफे पर आप है जो अपने क्लाइंट को बैठाते हैं या आप कहेंगे तो वो लेट जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको है जो, अ, लो लाइट कमरे में उनसे जो बात करनी होगी, अनकॉन्शियस लेवल पर जो कॉन्फ्लिक्ट है, अनरिजॉल्व जो कॉन्फ्लिक्ट उनके ब्रेन में, अनकॉन्शियस माइंड में जो सप्रेस्ड हैं, उनको आपको बाहर निकालना होगा ड्रीम एनालिसिस के थ्रू। जो भी उनके सपने आ रहे हैं, उनको ड्रीम्स आ रहे हैं, उनको एनालिसिस करते हैं इन ड्रीम एनालिसिस में। ट्रांसफेरेंसिस एनालिसिस और काउंटर ट्रांसफेरेंसिस एनालिसिस को मैं बता देता हूँ। ट्रांसफेरेंसिस में क्या होता है, मैं पहले भी बता चुका हूँ प्रीवियस वीडियोस में। जब एक क्लाइंट अपनी फीलिंग्स को कहाँ पर डालता है, काउंसलर के ऊपर, उसे कहेंगे ट्रांसफेरेंस। जब एक काउंसलर अपनी फीलिंग्स को, थॉट्स को, इमोशंस को एक क्लाइंट को हम कहें सिंपली रिस्पॉन्स करता है उन फीलिंग्स के रिगार्डिंग, तो उसको कहेंगे काउंटर ट्रांसफेरेंसिस। होपफुली आप समझ गए होंगे। अब आप थियरी पढ़िएगा और फिर आप समझिएगा। इंटरप्रिटेशन मीन्स जो आपको ऊपर डाटा मिला ना फ्री एसोसिएशन से, ड्रीम एनालिसिस से, ट्रांसफेरेंसिस से, उनको इंटरप्रेट करना, ठीक है। रेजिस्टेंस एनालिसिस किसे कहेंगे कि आप कई बार क्या होता है कि हमारा क्लाइंट उन चीज़ों को, कई चीज़ों को बता नहीं पाता, जैसे कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन या सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के बारे में जो उसमें जिनमें वो इन्वॉल्व रहा है उनके बारे में रेजिस्टेंस शो करता है कुछ बिहेवियर को बताने में, तो उनसे जो उनको एंजाइटी प्रवोक होती है उनसे बचने का, कोप अप करने का या उनके रेजिस्टेंस पैटर्न को आइडेंटिफाई करने का तरीका, उनसे ओवरकम करने का हम सिखाते हैं उनको, तो रेजिस्टेंस एनालिसिस ये है। होपफुली आप समझ गए होंगे। टेक्निक्स आप ये करिएगा, आपको क्वेश्चन मिल जाएगा यहाँ से। अब हम लास्ट टॉपिक करते हैं हमारा साइकोथेरेपी और काउंसलिंग में डिफरेंस क्या है। डेफिनेशन आए तो भी आप यहाँ से लिख दीजिएगा, काउंसलिंग आए तो भी आपको, हालांकि मुझे करवाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं काउंसलिंग और साइकोथेरेपी दोनों आपको अभी ऊपर करवा के आया हूँ। काउंसलिंग हमने फर्स्ट चैप्टर में की थी। सो फिर भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं काउंसलिंग में क्या होता है कि स्पेसिफिक प्रॉब्लम होती है, ठीक है, कंसर्न <clears throat> जैसे कि करियर काउंसलिंग हो जाती है कि मुझे क्या करियर चूज़ करना है, फैमिली कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। लेकिन जो साइकोथेरेपी में ना साइकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, motivation level, pattern of behaviour, इस तरह से, ठीक है, अनकॉन्शियस लेवल पर जो प्रॉब्लम्स होती हैं। अप्रोच यहाँ पर डिफेंस मैकेनिज्म बंदे यूज़ करते हैं जो कि हम ऑरली ऊपर डिस्कस करके आए हैं। Unconscious process, early childhood experience. Counselling की बात करें तो यहाँ पर कॉन्शियस थॉट होते हैं कि अभी मैं अब क्या करूँ, इस टाइम मुझे क्या करना चाहिए, प्लस टू के बाद, ग्रेजुएशन के बाद। करियर से रिलेटेड एग्जांपल दे रहा हूँ क्योंकि अभी आपका करियर का ज़्यादा टाइम है। ड्यूरेशन की बात करें तो ये काफ़ी लंबे समय तक, ये शॉर्ट टर्म तक चलते हैं। एम्स की बात करें तो ये deep self understanding, resolve unconscious level, promote long term personal growth and mental health. यहाँ पर हम गाइडेंस करते हैं कोपिंग स्ट्रेटजी, स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, रिलेशनशिप को मैनेज करने के लिए। और यहाँ पर टेक्निक्स का हमने अभी बात की, यहाँ पर जो सॉल्यूशन फोकस्ड काउंसलिंग में सीबीटी, माइंडफुल, बिहेवियरल थेरेपी कोई भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। प्रैक्टिशनर्स की यहाँ पर है जो हमारे पास लाइसेंस्ड काउंसलर होगा, यहाँ पर साइकोथेरेपिस्ट होंगे होंगे, ठीक है। सेटिंग आप कहीं भी मेंटल हेल्थ क्लिनिक या हॉस्पिटल, यहाँ पर है जो क्लिनिक जो आ, हमारे काउंसलर का होगा, स्कूल्स, वर्क प्लेस, क्लिनिक वहाँ भी हो सकती है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी काउंसलिंग होती है। तो ये हो गया हमारा टॉपिक कंप्लीट। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ये साइकोडायनेमिक का कंप्लीट चैप्टर कवर हो गया, इसको अब MPCE-023 में कवर नहीं करेंगे, ठीक है। होपफुली आप समझ गए होंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, have a nice day.